नमस्कार मैं हूँ आपके साथ राकेश ठाकूर और आप देख रहे हैं के चनल, खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर परदेश्टगार शीर्शा के क्षितर में कर रही है भैतर कारय सोलन जिला के राज के उप्रिष्ट मादिमिक पार्थला ममलीक के सौ बर्ष पुर्म होने पर बोले मुखे मंतरी बीर बदर सिंग जोर्नल ऑस्पिटल मंडी के पालने में छोड़ दिया नवजाद बच्ची को पालने में नवजाद छोड़ने का पहला मामला हाय सामने संचाय बच्चों को छोड़ने के लिए रखा गया है पालना मुखे मंतरी बीर बदर सिंग ने कहा कि परदेशरगा शिक्षा के एक्षेतर में बहतर कारे कर रही है उन्होंने कहा कि शिक्षा किसी भी परदेश की नीम होती है उन्होंने कहा कि यदि छातर बहतर शिक्षा परापत करेंगे तो बहतर इंसान बनकर राष्टर के निर्मान में अपना अमूले योगदान देंगे बीरबदर सिंग ने कहा कि परदेश में 16,000 से अधिक सरकारी स्कूल कारे कर रहे हैं और 125 से अधिक कॉलेज खोले गए हैं जो कि छातरों को बहतर शिक्षा परदान कर रहे हैं मुख्यमंत्री सोलन जिला के राज के अब्रिश्ट मादेमिक पार्चला ममलीक के सौ वर्ष पूर्ण होने परचतापती समरों पर बोल रहे थे मुख्यमंत्री बीरबदर सिंग ने कहा कि परदेश में 16,000 से अधिक स्कूल कारे कर रहे हैं वो 125 कॉलेज हैं जो कि उनके कारेकाल में ही बने हैं उन्होंने कहा कि इसे पूरुप गिनेचुने शिक्षा संस्थान परदेश में हुआ करते थे उन्होंने आरोप लगाने वालों पर तंच कसते हुए कहा कि बिरोधी जिनके उपर आरोप लगाते हैं कि बीर बदर सिंग ने रेवडियों की तरह स्कूल कॉलेज खुले हैं उन्होंने कहा कि जब शिक्षा का स्तर भेतर होगा तब ही हमारा देश तरक्की कर सकता है मैंने बहुत खुशी है जहाँ जाज की स्कूल में ऐसे मौके पदाना हूँ जब आज हम इस स्कूल का एक सो वर्ष पूरा होने का कशन आज है जहां पर विकास नहीं हुआ है जाके शिक्षा के ख्षित्र में घ्रां की आई है आज हमारा की अंदर सोरह हजार से जाजर स्कूल है जब की दरे इने गीने होते हैं एक सो पट्चिस कॉलिज आज हमारा में खाम खरेंगे और मुझे इस वाग करिए प्रसंदा है कि यो इतने स्कूल है इतने कॉलिज है चैन्सर्ट्र स्कूल है ये सब मेरे कार्वेकार में ही हमारा परदेश में खुले गए है क्याई लोग आज उट्टा करते हैं कि फीर भजज ने लियोडी की तरह स्कूल कोंगी मैंने कहा अगर हम शिक्षा कोनी बठाएंगे मारा समाज शिक्षत नी होगा तो वो तकी नहीं कसका बच्चों को में कहना चाहता हूं मुख्यमंत्री ने आशा जताई है कि आने वाले समय में सभी स्कूलों वो कॉलोजों में अपने 50 बर्ष या 100 बर्ष पूर्ण होने पर ऐसे कारेकरम आयोजित करेंगे उन्होंने कहा कि परदेशरकार शिक्षा में गुनवता लाने का हर संबब प्रयास कर रही है इस दुरान उन्होंने स्कूल के 100 बर्ष पूरे होने पर स्कूली चातरों सहित वहां के लोगों को बधाई दी वो आशा ब्यक्त की कि आने वाले समय में यह स्कूल नहीं उन्चाईयों को चुए इस दुरान समाजी गन्या एवं अधिकारिता मंत्री धनिराम शांडिल भी मौझूद रहे वो उन्होंने भी स्कूल के 100 बर्ष पूरन होने पर स्थानिय लोगों सहित मुख्य मंत्री का अभ़ार ब्यक्त करते हुए कहा कि परदेश में शिक्षा का स्तर बहतर है वो गरदवार के निकट नौनी हालों को बहतर शिक्षा मिल रही है जौनल ऑस्पिटल मंडी में अंचाहे बच्चों को छोड़ने लिए जो पाला लगाया गया है उसमें एक माँ अपनी नवजात को छोड़ाई है इस पालने में नवजात को छोड़ने का यह पहला मामला है बतादे की गतबर्ष दिसंबर में जिलापर शाषन के आदेशों पर बाल सनक्षन और सवास्ते विभाग ने संयुक तरूप से जौनल ऑस्पिटल मंडी में एक पालना स्थापित किया है जहां पर दमपत्ती अपनी अंचाही संतान को छोड़ सकते हैं यह पालना इसलिए स्थापित किया गया है ताकि किसी नवजात को ना पालने की सूरत में उसे ना तो मौत के गाट उतारा जा सके और ना ही उसे कहीं फैंका जा सके किसी नवजात को जिनकी की सांसे मिल सके इसी उदेशे से योग पालना जॉर्णल ऑस्पिटल मंडी में सर्जिकल बार्ग के बाहर स्थापित किया गया है बताया जा रहा है कि बीर बार दोपहर को एक मा अपनी नवजात बच्ची को इसमें छोड़ाई इसकी सुचना जैसे ही अस्पिताल प्रवंधन को मिली तो उन्होंने बाल स्रंक्षन विभाग को सुचित किया और बच्ची को उपचार के जॉर्णल ऑस्पिटल के N.C.U. में बर्तिक करवा दिया जिला बाल स्रंक्षन अधिकारी दुनीचन ठाकुन ने बताया कि बच्ची को अभी जॉर्णल ऑस्पिटल में बर्तिक करवाया गया है और जब डॉक्टर बच्ची के पूरी तरह से स्वस्थ होने की रिपोर्ट देंगे तो उसके बाद बच्ची को शीशु केंदर शीमला बेज दिया जाएगा उन्होंने बताया कि यदि कोई इस बच्ची को गोद लेना चाता है तो वो शीमला स्थित शीशु केंदर में संपर्क कर सकता है उन्होंने परसंता जताय की मैला ने नवजात को इदर उदर फैंगने के बजाए पालना केंदर में छोड़ा उन्होंने बताया कि बच्चे की सईडंग से परविश की जाएगी कानपूर में संपन हुए भारतिय मजदूर संग की अठारबे अखिल बारतिय अद्वेशन में निती आयो के पुनरगठन और विविन उद्योगों की समस्यों को पारित परस्ताबों को शिगर कारेवाई करने के लिए भारतिय मजदूर संग जिलामंडी ने उपायुपत के मादियम से देश के प्रधानमंत्री निरिंदर मोधी को इद्यापन बेचा भारतिय मजदूर संग जिलामंडी ने निती आयो की नितियों पर सवाल उठाते हुए कहा कि आयोग की नितियां देश भर के मजदूरों वा उद्योंगों पर पतिकूल असर डाड़ रही है PMS का मानना है कि सरकारें देश और प्रदेश में करमचारियों की समस्याओं की तरफ कोई गौर नहीं कर रही है PMS ने आरुप लगाते हुए यह भी कहा कि प्रदेश सरकारे केंदर की नितियों को लागू करने में भी आनाकानी कर रही है जिससे देश का मजदूर, करीब और किसानवर के साथ साथ सरकारी और नीजी करमचारी अपने आपको ठगा सा महसूस कर रहा है PMS ने मोदी को भीजे ग्यापन में मांग उठाई है कि मजदूरों के हकों को ध्यान में रखते हुए नितियों में बदलाव किया जाना चाहिए ताकि सुमाज के एक बड़े वर्ग को कठनाईयों का सामना ना करना पड़े उपायुक्त मंडी संदीब कदम के माध्यम से भेजे ग्यापन में PMS ने इन सभी समस्याओं की निदान के लिए प्रधान मंत्री से सीधे तोर पर हस्त क्षेप करने की मांग उठाई है साथ ही PMS ने समस्याओं का निचित समय में समाधान ना होने की सुरत में सडकों पर उतर कर एक बड़े आंदोलन की चितावने भी सरकार को दे डाली है कर्मिचारियों की बहुत सी ऐसी मांग है जैसे दो जातीन के बाद पैंसन काना मिलना नीती आयों के फैसले को लागूना करना बिक लाक्षन की बहुत सारी डिमांडे है और आंगनवारी कारेकरतों की बहुत सारी डिमांडे है अभी कार्ता संग की डिमांडे है बिजली बोर के कर्मिचारी आईपेच के कर्मिचारी और जितने भी कर्मचारी है जितनी भी जो मजदूर्ग्रोध नितियां हैं सरकार की, उसके बारे में आज एक ग्यापन दिया गया और इस ग्यापन में सरकार से राष्ठा की गईтории, कि समय रहते हुए इन मांगाओं को पूरा किये जाए नहीं तो आने वाले समय में पूरे देश में भारतियमी दूरसंग बहुत बड़ा एक एजिटेशन करेगा और उसकी सारी जिंबारी प्रदेश सरकार की और किंदर सरकार की होगी पिरोई पोर्ट के चराल बक तो चला एक छोड़े से ब्रेका आप बने रहे हमारे साथ ऑफ बिवीय का लास्ट एट उफ अबिकेशन दस जून होगा इसके बाद उनका एंटरेंस टेस्ट बाररा यून को है बी सीय का 17 जून को इनके फॉर्म्स वहां पर समिट होंगे और उसके बाद 20 को एंटरेंस टेस्ट है और PGPC क्या साथ जून को फॉर्म समिट करने के लास्टेट है हमारे इस साल हमारे महाविध हैले में सरकार के तरफ से पांच नए सब्जेक्ट्स इंट्रोड्यूस किर गए हैं पेंटिंग, स्कुल्चर, साइकॉलोजी, एप्लाइड आर्ट्स, पूर्ज एंट्रफू इन में हमारे पास स्टाफ ने भी जॉइन कर लिया है तो इसमें स्टुडेंट्स फाइन आर्ट्स के जो सब्जेक्ट हैं उनको वोकेशनल तौर पे भी जो सीख सकते हैं और अपनी एंप्लाइबिलिटी को एंशियोर कर सकते हैं और इसके लाब बी वॉक इमाचल और वाशल पिकास निगम की तरफ के इनिशेटिव से ये वारे महाविद्याद में इमाचल के बारा कॉलजीज में ये कुर्स स्टार्ट किया जा रहा है जिसमें रेडियल मेरिजमेंट, हॉस्पिटैलिटी और टूरिजम ये दो विशे शुरू के जा रहे हैं जिसमें 40-40 सीड्स होंगी और इसमें मेरिट बेस्ट पे अड्मिशन होगी और 16 जूम से सारी हमाचल के महाविद्यालों भी अड्मिशन होगी बी वॉक में पॉशन विकास निगम की तरफ से जो भी सिलेक्टिट स्टुटेंट्स होगी एक एखजार पे उनको चात्र वृत्ति भी दी जाएगा तो सभी चात्र अपना जो प्रोस्पेक्टस है अमारे महाविद्याले का दो तिन दित के बाद उपलब भूँ जाएगा तो उसमें इस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़ें और जो विशह हैं उनके कंबिनेशन के बारे में भी वो अपनी रुची के रुसार वो उनको सिलेक्ट कर सकते हिमाचल साइत जम्मु कश्मीर उतराखंड वो अन्य स्पेशल केटेगरी स्टेट को जियस्टी का बरपूर फाइदा मिलेगा क्योंकि यह कंजिवमर स्टेट है इसका कितना फाइदा होगा इसका आगलन किया जा रहा है जियस्टी विशेपर एक विशेश बहेंट बारता में जानकारी देते हुई आपकारी वोकराधान मंत्री प्रकाश चौधरी ने कहा कि यदि फिर भी कहीं आरंबीक तोर पर जियस्टी से परदेश को कोई नुकसान होता है तो उसकी बरपाई प्रतम पांच बर्शन तक किंदर सरकार करेगी उन्होंने बताये कि हिमाचल कैबिनेट ने जियस्टी को गतमहा 27 मही को मंजूरी दे दी है इसे एक जुलाई से पूरी तरह से लागू कर दिया जाएगा जिसके लिए बिभाग ने पूरी त्यारी कर ली है वहीं आपकारी वो करदाहन बिभाग ने जियस्टी को परदेश में प्रभावी तरीके से लागू करवाने के लिए पूरी तरह से कमर कसली है विभाग के आयुक्त द्वारा अधिकारियों वो कर्मियों की चुट्टी लेने पर पूरुन तहा रोक लगा दी है इसके तहत किसी विशेश परिस्तेती में आयुक्त की पूरुब अनुमती से ही चुट्टी के लिए मंजूरी लेनी होगी कि जी एसटी सेंटर कॉर्मनें लाया कई स्टेटों ने सको एक्सेप्ट किया हमाचल पादेश में पीज्ले स्ताइट को इसको पास कर दी है जी एस्टी से हिमाचल जैसी स्टेट जो स्पेसल केटिगरी स्टेट है इनको फैदा होने के आसार है क्योंकि कंजूमर स्टेट है मैंने सुना है कि manufacturing state जो है जिनको लॉस होने के आसार है पर consumer state होने के नाते हिमाचर परदेश जैसी state को इसका फैदा होगा और फैदा कितना होगा एससेस नहीं हुआ है इसको एससेस करने जा रहे हैं और अगर इसमें लॉस भी होता होगा तो इसकी बरवाई जो पांच साल त को फैदा होता है जितना लॉस होता है के चैनल के लिए सुन्दरनगर से बिजय श्यर्मागी रिपोर्ट सुन्दरनगर में भाखडा बयास Employees Union एटक द्वारा अपनी मांकों के संदर में एक जनसभा का आयोजन किया गया जिसमें दिल्ली चंडिगर पंजाब अर्याना सहीत विविन राजियों से आए होई यूनियन के पगादिकारियों सदस्य वक कर्वियों ने भाग लिया यूनियन के अध्यक्ष सौदागर सिंग चंडेल महासची मुहनलाल वर्मा सहीत विविन वक्ताओं ने सीधे तोर पर बीबी एमबी में व्यापक स्तर पर फैले हुए भरष्टाचार को उजागर किया उन्होंने भरष्टाचार पर हला बोलते हुए आरूप रगाया कि बीबी एमबी में भरष्ट अधिकारियों वा उनके चहीतों को गोर्ड मैडल दिये जाते हैं और अधिकारी ठेकेदारों से मिली भगत कर बीबी एमबी में खुली लूट कर रहे हैं उन्होंने कहा कि दिहाडी दार वा अन्यकर्मियों को अधिकारियों ने अपने क्वाटरों में नौकर बना कर रखा हुआ है और उनसे नीजी कार्यक करवाए जा रहे हैं उन्होंने कहा कि BBMB के सरकारी अस्पतालों में डॉक्टर नहीं है, स्टाफ की भारी कमी है, अर्टरसाउंड मशीने धूल फाक रही है, अस्पतालों में प्रयाप्त संख्या में एम्बोलंस नहीं है, विभिन परियोजना क्षित्रों में मशीनरी खराब हो, जंग खा रही है यहां पर एक बात देखी गई, अभी आपको ध्यान होगा, साएथ सभी को पता यहांपर, कि अभी भी 15 मही को यहांपर फंक्शन किया और तलवाला कंदर, वहांपर मेडल दिया गया, और मेडल उन लोगों को दिया गया है, जिन लोगों के खिलाब कारवाई है, जिनों य यहां बोर्टा नुक्षान किया जहा हो सामान कषी को दे दिया ठेके इदार का काम के रहे हैं यहां बहुत सारे चीजे पकड़ी गई है इस च्वार में समान उठाया और जाकर चूरी कर ले लग गाड़ी आएं किसी इदार का काम करें थे एसे लोगों को मैडल दिया गए और जो लोग यहां लगादवार काम करते चला कोई मैडल की वहस्ता नहीं बनाएगी हम विभाग को बार-बार कहे जा रहे हैं पहले सजीद किया यह प्रयास कहा जाए कि जो कामकर तो उनको दिया जाए बहुत सा अधिकारों को संभाजित कि की जा रही है उन्होंने आरोप लगाया कि ऐसे खास कर्मियों के क्वाटरों पर 200 बोरी सिमेंट तक की बरबादी की गई है जबकि आम कर्मियों के क्वाटरों की मामूली रिपेर भी नहीं की जाती है उन्होंने कहा कि आज भी कर्मी नियायले में हकों के लिए लड़ाई पिछले लंबे समय से सुन्दर नगर में स्थाई चीफ इंजीनियर की तैनाती नहीं की जा रही है चहेतों की भरती हो रही है इससे पुरव यूनियन ने अपना 13 सुत्रिय मांग पत्र सुन्दर नगर दौरे पर आए नवनियुक्त चेर्मेन को सुपा और कर्मियों को पेश उपरप्रधान मातवर सिंग, उमेश्वर कुमार, विद्या प्रसाद, मेजर सिंग सहित आय हुए सैक्डो कर्मियों ने शिर्कत की के चैनल के लिए सुन्दर नगर से विजाई शर्मा के रिपोर्ट सोलन के जोनाजी सड़क पर काला घाट के समीप बितीरातरी करीब, सड़े 12 बजे एक कार अनियंतरित होकर सड़क से 200 फिट नीचे गैरी खाई में जागरी, जिसमें से तिन यूपकों की मौके पर ही मौत हो गई गटना की सुचनाग घाईल यूपक ने पुलिस को दी, सुचना मिलते ही पुलिस तरंत मौके पर पहुंची और 108 एंबुलेंस सेबा के मादियम से घाईल यूपक सहित मृतिकों को भी अस्पताल पहुंचाया गया, पुलिस ने मामला दर्च कर जांच शुरू कर दी है जानकारी की अनुसार सोलन के काला घाट में एकार 200 मिटर गहरी खाई में गिरी, जिसमें चार यूपक सवार थे तीन यूपकों की मौके पर ही मौत हो गई है, जबकि एक यूपक का इलाज सोलन अस्पताल में चल रहा है दो यूपक जोणार जी के समीप, कोटला के रहने वाले और दो यूपक नालागड के बताया जा रहे है मृत्तकों की पैचान 24 बर्शे संजे, 22 बर्शे तन्नू और 23 बर्शे राहुल के रूप में होई है वो ही 21 बर्शे राज़त का इलाज क्षेतरी अस्पताल में किया जा रहा है गटना की जानकारी देते हुए 108 एम्बुलेंस सेबा के EMT बिनूत कुमार ने बताया कि करीब एक वजे 108 पर सुचना मिली की काला घाट के समीप एक कार सड़क से निचे चली गई है तुरंट वो एम्बुलेंस लेकर मौके पर पहुंचे और एक गाहिल को तुरंट सोलन क्षेतरी अस्पताल पहुंचाया गया उन्होंने बताय कि तीन लोगों की मौके पर मौत हो चुकी थी जो है गंभीर स्थीती में था जिसको की इशेतरी स्टाल सोलन लाया गया जो की इशेतरी स्टाल सोलन में उप्चारा दीने और तन्नू, राहूल और संजय कुमार जो है स्पोर्ट पही मृत पाये गये से बीर रपोर्ट के चैनल सोलन बगतों चला एक और छोड़े से ब्रेका आप देखते रिए के चैनल मंदी में सर्वाधिक स्लेक्षन देने वाला संस्थान, फ्री कोचिंग फोर टेनीक तेस्ट, रिश्टेशन फीस अले 500, बेशेल आप दिसकांत है कोचिंग इस अल्स अवालीबल फोर्ट कमिंग एक्शम सच्छदीवा इ्टनेशनल स्कूल पड्द बंडी हिमाचर परदेश अदमिय सार्ट पर 2017-18 सच्छदीवा इंटनेशनल स्कूल जहाटा बाचाम मंडी, ब्ले वित्क्रेच admission also starts प्रभुध्याल मेमोरियल पॉल टेक्निक, a unit of सच्च्टिवा कॉलेज मंडी हिमाचल बचाओ किसान बचाओ अभिहान के सेवजब देशरा शर्मा ने कहा कि किसान के मुद्धों और मंडी मेडिकल इन्वस्ती के मुद्धे को लेकर हिमाचल बचाओ किसान बचाओ अभिहान 10 जुलाई को मंडी के सीरी मंच पर पर पदशिन करेंगे ताकि किसानों की समस्याँ के प्रति सरकार को चिताया जा सके हम किसानों के लाब कारी दाम तै करने को लेकर के और घुमी हिनों को घुमी ब्याजबुक्त वरीन और जो बने प्राणिया तंक हैं तमाम उत्वों को लेकर के हम लोग यहां धरने पर बैठे हैं और जिस तरह हम देखते हैं कि पंजाब में करनाटका में उतरप्रदेस में महरास्टना में करजमापी हो गई है लेकिन हिमा हिमाचल परदेश का जो किसान है, वो हमारे निताओं ने जिस तर चमारे जल जंगल जमीं की लगा तालूट से हमारे किसानों को भी उनके भूमी और उनके खेतों से बेदखल करके नौजवान पीडियों को विस्थापन और विरोजगारी के नर्क में खेल करके हिमाचल पर हैं, लेकिन हिमाचल परदेश की सरकार सोई है, तो दस जुलाई से, दस जुलाई से हम लोग इसी मंच पर किसान हितों और मंडी कलस्टर अन्यूस्ट्री या मेडिकल अन्यूस्ट्री जैसे मुद्दों को लेकर के आमणन सन पर बैठेंगे, और इस दोरान, दस जुला करके, कोई ना कोई गदम आगे बढ़ाए, और मंडी कलस्टर अन्यूस्ट्री और मेडिकल अन्यूस्ट्री के लिए भी सरकार जोहां जारी करें, हम तमाम किसान भाईयों से, चात्रों से आगरा करते हैं, कि इस दस जुलाई का जो हमारा यहां मनसन सुरू होगा, इसके ल करके, सरकार को मजबूर करें. के सासाथ, सलानियों को भी यहां पर बहान चलाने में दिकत पेशारी है, उन्होंने बताया कि गाड़ी चलाते हों, उनके बहान के चेमबर भी इन खड़ों में टूट रहे हैं, उन्होंने खा कि जब इस बारे में लोक निमार विभाग के SDO पवनराना से बात की, तो उन् के चनल के लिए, बहान चलाते हैं, बहान चलाते हैं, बहुत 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 हैं, बहुत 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 हैं, बहुत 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 हैं, बहुत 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 हैं, बहुत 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 हैं, बहुत बहुत हैं, बहुत बहुत हैं, बहुत बहु प्रदेश्टकार शीर्षा के क्षितर में कर रही है भैतर कारया सोलन जिला के राज के उप्रिष्ट मादिमिक पार्थला ममलीक के सौ गर्ष पुर्म होने पर गोले मुखे मंतरी भीर बदर सिंग जोर्नल ऑस्पिटल मंडी के पालने में छोड़ दिया नवजाद बच्ची को पालने में नवजाद छोड़ने का पहला मामला हाया सामनी संचाय बच्चों को छोड़ने के लिए रखा गया है पालना बी एमेस ने निती आयो की नितियों पर उठाये स्वाल समस्यों के बारे में पदान मंतरी को विचा ग्यापन आने वाले समय में सटकों पर उदर कर आंदोलन की दी चोनौती और सोलन में कार आने इंतरत होकर सड़क से 200 फिट गयरी खाई में जागिरी थीन युपकों की मौके पर होगी मौट एक युबग सोलन के इक्षेत्री अस्पिताल में उपचारा धीन एक युबग और से मौके युबग अवग व्पचारा धीन